करेंगे कि एके जो मार्केट का सेंटिमेंट होता है जो मैंने दोनों इंडिकेटर याद पर लगाया है इसमें हमें के से पता चलेगा कि मार्केट का मुवमेंट कैसे होता है और आपको केसे देखना चाहिए दोनों इंडिकेटर को मैंने लगाया है तो आप देखिए मार्के सकते हैं जो time frame आप चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं maximum 30 minuut year one hour का लगाए तो आपको पताँ चल जाएगा कि मार्कट का sentiment के साथ आपका जोolly Pl line होता है वह PL line आपको कहां से market recovery कर रा है support ले रहा है और कितना ओपर तो यह बात आपको कहां पर support मिलेगा नहीं मिलेगा यह आपको दिखाई देता है लेकिन आपको sentiment market को पढ़ने के लिए यह market sentiment technicals आपको लगाएंगे तो अभी आप यहां से time frame setting कर सकते हैं जैसे मैंने तो मुझे वाननवर का जो सेंटिमेंट होता है उसको मैं स्टॉड़ी कर सकता हूं तो मार्केट देखे कहां से कितना आपको नीचे आया है और जो वाननवर वैसस में जो यहां से ग्यारा जो इंडिकेटर है ना आपको completely cloud negative side में चल रहा है positive नहीं है लेकिन एक बात हमें देखना चाहिए यह negative trend में recovery का sign इसलिए दिये रहा है stochastic RSI आप देखिए कापी नीचे में आ चुका है करीपर 3.12 आ गया है और यहां पर RSI कापी नीचे आ गया है percent of K नीचे आ गया है तो oversold market अभी है oversold हो गया है market तो ज्यादा expectation नहीं है कि और नीचे जाएगा लेकिन यहां से recovery आ सकता है और यह जो trend है negative होने के नाते यह उपर जब भी positive होगा यानि recovery आएगा तभी आपको यह trend positive नहीं होगा तभी क्या है ना pressurize योगा फिर से नीचे आदाएगा तभी हमें देखना चाहिए कि market का जो हमें अबर शॉल्ट को study करना चाहिए और दूसरी बात है sentiment के साथ हमें लेवल भी देखना चाहिए और जो स्प्रेंट होता है मैकसिमम आप जितना बड़ा टाइम फ्रेम के साथ आप इसको सेलेक्ट करेंगे तभी रेजल्ट अच्छा आएगा जैसे आप देखिए डेवेसस का आपको कैसे देखने के लिए मिल रहा है तो आप इसको खड़ा दीजिए यहां पर देखिए वन आवर में लगाया है इस दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन आपको इसकी ऊपर आ जाता है यह उपर है रिकवरी करने का चांच दिखाई जाता है तो आप इसको इससे देख सकते हैं इसको आपको चेंज करना है तो वीकली बेसस में आप देखिए कहां है काफी स्ट्रॉंग ली डेजिस्टंट पॉ और जो नीचे का जो पॉइंट है उसको आप थोड़ा सा बढ़ा करकर देखेंगे इसको मैं आपको वन वीक और वन मौन्थ का में लगा रहा हूं तो देखिए यहां से क्या दिखाई दरा इसको थोड़ा बढ़ा टाइम फ्रेम के साथ हम देख लेंगे तो हमें दिखने क सेंटिमेंट के साथ आपको किसे देखना चाहिए सेंटिमेंट के साथ सेंटरल के वीक लाइन को आप देखेंगे क्योंकि आप यहां से देखी यह जो ट्रेंड है यहां से वान डे वे सिसमी पॉजटीव है स्टूकास्टी का रहे साही पूरा ऊबर्सौल लेबल पर अब नहीं लेंगे चॉइस अपना होना चाहिए तैंक यू सो मच्छ